बढ़ते कोरोना संक्रमण को देखते हुए सी बी एस ई दसवीं बोर्ड की परीक्षा रद्द और बारहवीं परीक्षा की तारीख बढ़ाने के बाद बच्चों में काफी नाराजगी है। आपको बता दें कि बुधवार को पी एम के नेतृत्व में हाई लेवल मीटिंग बुलाई गई थी, जिसमें सी बी एस ई दसवीं की परीक्षा को रद्द कर दिया गया था। वहीं बारहवीं की परीक्षा की तारीख को आगे बढ़ा दी गई है। इस बारे में जब हमारे संवाददाता राजीव कमल ने बच्चों से बातचीत की तो सुनिए उन्होंने क्या कुछ कहा।
कोरोना काल जिस तरीके से पैर पसार रहा है उसको लेकर एक तरीके से सी बी एस ई बोर्ड एक बार फिर परीक्षा को आगे रद्द कर दिया गया है, डेटा की एक्सटेंड कर दी गई है। कोरोना जिस तरीके से पूरे राज्य पूरे और पूरे एक तरीके से देश में बढ़ रहा है, उसको लेकर आज प्रधानमंत्री के नेतृत्व में दसवीं बोर्ड और बारहवीं की जो दसवीं की है उसको रद्द कर दिए, बारहवीं की बोर्ड की एग्जाम आगे बढ़ा दिए गए हैं। अब देखना होगा कि इस बच्चों पर क्या प्रभाव पड़ता है। हमारे साथ कुछ बच्चे हैं जो दसवीं हैं, उनसे आइए बात करते हैं कि उनका इस पे क्या कहना। क्या नाम है आपका?
धनलक्ष्मी।
टेंथ के एग्जाम को आगे बढ़ा दिया गया है, आप साल भर मेहनत करती हैं, फिर आगे दू, दूसरी बार ये बढ़ाया गया है, तो कैसा
हाँ, ये मतलब ये गलत हुआ है, सही बात है। पढ़ने वाले बच्चों के लिए, ना पढ़ने वाले बच्चों के लिए, सबके लिए बराबर हो गया। अब एवरेज मार्क्स मतलब कि सारे बच्चे एक समान हो गए, बट जो पढ़ने वाले हैं, हम लोग बहुत मेहनत किए एक साल, ये दूसरी बार हो गया। हम लोग को लगा था इस बार हो ही जाएगा एग्जाम कंफर्म, क्योंकि अब ज्यादा दिन था नहीं, ट्वेंटी टू डेज बाकी था सिक्स मई में। हम लोग और अच्छे से तैयारी कर रहे थे। अब
प्रमोट करने पे उस तरीके के जो नंबर आपने सोचा था वो नहीं आएंगे, तो इस पे कैसा?
बहुत खराब लगेगा, जो सोचे थे वो तो बिल्कुल नहीं आएगा, एवरेज मार्क्स तो बिल्कुल नहीं। बहुत अच्छा मार्क्स सोचे थे, इतने अच्छे से पढ़ रहे थे कि अच्छे मार्क्स आएंगे, बट नहीं, अब नहीं होगा। बट
तो क्या एग्जाम देना चाहेंगी अगर फिर से एग्जाम लिया जाए तो, अगर कहेंगे?
एग्जाम तो देना ही चाहेंगे, बट कोरोना के वजह से ये भी गलत है कि सबके जान खतरा में हो सकता है, सब डेंजर में हो, ये भी गलत है। एग्जाम लेना चाहिए, बट ये भी देख कर चलना चाहिए कि कोरोना की वजह से कितने मामले आ रहे हैं। सही बात है, बढ़ गया है।
हमारे साथ अभिभावक आइए उनसे टीचर हैं, हम उनसे बात करते हैं कि इस पे उनका क्या कहना क्या कहना है सर, जैसे टेंथ के एग्जाम को रद्द कर दिया गया है, आगे के लिए प्रधानमंत्री के नेतृत्व में ये ए, हुआ है, तो क्या इस पे आप लोग क्या, क्योंकि आप भी मेहनत करते हैं।
जो भी जो भी सरकार का निर्णय है उसका मैं समर्थन करता हूं, लेकिन इसके पीछे और भी कारण है। अभी बच्चों की बात ने सुना, इन्होंने काफ़ी परिश्रम किया और इसको उम्मीद था कि हम कुछ अच्छा रैंक होल्ड करेंगे और ये सब एवरेज मार्किंग में आ जाएगा, या फिर इसके विषय में क्या सोचती है सरकार वो तो अभी सोचा नहीं है। लेकिन बच्चों को किसी तरह से नुकसान नहीं होना चाहिए, बच्चे को इसका बेनिफिट मिलना चाहिए और जो पर्सनल बेनिफिट होना चाहिए वो मिलना चाहिए। एवरेज तो सभी को हो जाता है।
कोरोना में एक साल कोचिंग भी बंद रहे हैं, बहुत सारे संस्थान स्कूल कॉलेज भी बंद रहे हैं, तो बच्चे एग्जाम की तैयारी कर रहे थे, तो इसमें कोचिंग और स्कूल का क्या भागीदारी, क्योंकि टेंथ अब रद्द हो गया, तो इस पे आपका क्या कहना?
देखिए, कोचिंग और स्कूल तो लगभग चौपट ही हो गया, बंद होने के कगार पे है। शिक्षा व्यवस्था चौपट हो गया और किसी भी देश की जो प्रगति का आधार है वो शिक्षा है।
शिक्षा अभी बच्चे मान लिया कि तीन महीना नहीं पढ़ेंगे तो उसकी भरपाई करने के लिए कम से कम एक साल चाहिए, और जो बच्चे एक साल अगर नहीं पढ़े हैं तो उसकी भरपाई करने के लिए कम से कम सात साल चला गया। मतलब सात साल तो निश्चित रूप से सात साल से दस साल हमारा बच्चा या हमारा देश जो है बहुत पीछे चला गया है और इसकी भरपाई हो पाएगी कि नहीं हो पाएगी इसका।
तो एवरेज मार्किंग है जो वो गलत है। हम मेहनत करते हैं साल भर, हमें कम से कम एग्जाम देना चाहिए। लेकिन वही कह रहे हैं कि कोरोना काल में जिस तरीके से सरकार ने ये डेट बढ़ाया चाहे रद्द किया है वो सही भी है, लेकिन बच्चों कहीं ना कहीं नाखुश दिख रहे हैं। अब नाखुश वो हैं कि कह रहे हैं कि एवरेज मार्किंग नहीं होना चाहिए, हमें एग्जाम देना और परसेंटेज। और वहीं शिक्षकों का भी कहना है कि कहीं ना कहीं ये गलत है, लेकिन अब तो सरकार ने फैसला ले लिया है और आगे देखना होगा क्या होगा। PATNA से अमित के साथ मैं राजीव कमल।